Hey guys, I'm Vasudev और आप देख रहे हैं Mix With Vasudev. तो ये है lecture number three master Ableton Live in 30 days का। तो आज हम लोग जो हमारा अरेंजमेंट व्यू है उसमें एक स्टेप डीप जाएंगे और समझेंगे जो भी हमारे ट्रैक के एलिमेंट्स हैं उनका क्या काम है। उसी के साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ शॉर्टकट्स बताऊंगा जिससे आप लोग अपना वर्कफ्लो स्मूथ कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन. राइट, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये बेसिकली एक प्रोजेक्ट है जो कि था किन्ना चिर। जितने लोग नहीं जानते, इस मंथ एक मंथली कॉन्टेस्ट चल रहा है जिसमें इसी की स्टेम्स दी गई हैं आपको मिक्स करने के लिए, और जो भी जीतेगा उस कॉन्टेस्ट को उसको मिलेगा प्रिसोनस का ऑडियो बॉक्स गो। तो जितने लोगों ने अभी तक उस वीडियो को चेकआउट नहीं किया, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बिकॉज एंट्रीज अपलोड करने की जो लास्ट डेट है वो है थर्टीएथ अप्रैल। सो बेसिकली इसी के थ्रू हम लोग समझेंगे कि ये जो अरेंजमेंट व्यू है ये पूरा जो हमें दिखाई दे रहा है इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या क्या चीजें जानना जरूरी है। So let's start with the right hand side. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं राइट हैंड साइड पे ये ओमनिस्फेयर, कॉन्टैक्ट, ओमनिस्फेयर, ये सारी जो भी चीजें लिखी हैं, किन्ना चिर, ये सारे हमारे जो हैं हमारे ट्रैक्स हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये कश्मीर के सैंपल्स हैं जिनसे जो ड्रम बीट थी वो बनी थी। और इसी के ही राइट हैंड साइड पे हमें राउटिंग दिखाई देती है, विच इज सिंपली कि आपका जो ट्रैक है वो अपना सिग्नल कहाँ से रिसीव कर रहा है, कहाँ पे भेज रहा है आगे। तो यहाँ से आप लोग सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा इनपुट सिलेक्ट करना है। जैसे कि अभी मैं बात कर रहा हूँ, मैं जिस माइक्रोफोन से अपनी आवाज रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त वो मेरे इंटरफेस के इनपुट नंबर वन में कनेक्टेड है। दैट इज वाई आपको यहाँ पे वन में सिग्नल दिख रहा होगा। एट द सेम टाइम क्योंकि मैं अपने ऑडियो इंटरफेस से इनपुट ले रहा हूँ इसीलिए मैंने यहाँ पे एक्सटर्नल इन सिलेक्ट कर लिया। इफ आई वांट मैं अपने नीचे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं म्यूजिक के, मेरे जो भी बाकी ट्रैक्स हैं उनसे भी इनपुट ले सकता हूँ इस ट्रैक में। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे किन्ना चिर रिया वॉक्स सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे पोस्ट मिक्सर को पोस्ट एफएक्स या प्री एफएक्स पे सेट कर देता हूँ, एंड द मोमेंट मैं यहाँ पे इन फंक्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो जैसे कि आप लोग सुन सकते हैं,
ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।
सो बेसिकली अब मेरा ये जो स्नेयर वाला ट्रैक था अब ये इनपुट ले रहा है मेरे वोकल ट्रैक से और मुझे वोकल सुनाई दे रहे हैं। तो बेसिकली ये इसी काम में आता है। और इसके बाद अगर हम लोग राइट हैंड साइड की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बेसिकली आपका ट्रैक एक्टिवेटर है, यानी कि ये ट्रैक एक्टिव है या नहीं है। जैसे ही मैं इसको क्लिक कर दूंगा ये ट्रैक डीएक्टिवेट हो जाएगा और ये कुछ भी सिग्नल नहीं प्ले करेगा।
ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।
राइट, तो जैसे कि आप लोग सुन सकते हैं ये जो हमारे एलिमेंट्स हैं ये म्यूट हो चुके हैं। और अगर मैं साइड में बाकी फीचर्स की बात करूं तो एस मतलब सोलो है, इस ट्रैक को आप अलग से सुन सकते हैं। ये आपका वॉल्यूम लेवल मीटर है जिससे आप अपना वॉल्यूम लेवल को एडजस्ट कर सकते हैं। ये वाला जो है ये है पैनिंग का पैरामीटर जिससे आप लोग पैन कंट्रोल कर सकते हैं कि आपको राइट पैन करना है, लेफ्ट पैन करना है और कितना पैन करना है। डबल क्लिक करते ही ये रीसेट हो जाता है। उसके बाद ये जो है ये है रिकॉर्ड आर्म फंक्शन, यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को इस ट्रैक पे अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करना है तो द मोमेंट मैं इसको रिकॉर्ड आर्म करूंगा, जैसे ही मैं इसको क्लिक कर दूंगा तो कहीं ना कहीं ये मेरे वोकल्स का इनपुट लेने लगेगा and I can directly record on this track.
सो बेसिकली ये जो रिकॉर्ड आर्म है इसको आप मल्टीपल ट्रैक्स में भी सिलेक्ट कर सकते हो। से फॉर एग्जांपल मुझे ये चारों ट्रैक्स में एक साथ रिकॉर्डिंग करनी है तो मैं कमांड प्रेस करूंगा, चारों ट्रैक्स को सिलेक्ट कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं रिकॉर्ड आर्म प्रेस कर दूंगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अब चारों ट्रैक्स जो है वो सिग्नल रिसीव कर रहे हैं। ये वाला इसलिए नहीं कर रहा बिकॉज इसमें इनपुट टू सिलेक्टेड है। तो जैसे ही इसमें अगर हम लोग स्टीरियो ट्रैक रिकॉर्ड कर रहे हैं तो हम वन स्लैश टू करेंगे, मोनो कर रहे हैं तो वन करेंगे। जैसे ही मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो अब ये जो चारों ट्रैक्स है आपको दिख रहा होगा ये सिग्नल को रिसीव कर रहे हैं। एंड द मोमेंट मैं रिकॉर्ड आर्म को ऑफ कर देता हूं तो एकदम से जो हमारा सिग्नल है वो सारा गायब हो चुका है। इसके बाद ये जो दो आपको बॉक्सेस नीचे दिख रहे हैं ये सिंपली आपके सेंड ट्रैक्स हैं। ये वाला पर्टिकुलरली जो है वो रिवर्ब का सेंड है और ये वाला डिले का सेंड है। इसका एग्जाम्पल मैं आप लोगों को वोकल्स में दिखा देता हूँ। तो ये हमारे वोकल्स हैं जिनको मैं सोलो करूंगा सबसे पहले
ਵੇਖਦਾ ਈ ਥਾਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।
and the second one is the delay track.
ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।
All right, और अगर आप इनको एक्सेस करना चाहते हैं तो आप लोग सीधा नीचे जाएंगे, आपकी जो टाइमलाइन है उसके नीचे आपको दिख जाएगा आपके रिवर्ब और डिले ट्रैक्स है। तो अगर मैं दोनों को सिलेक्ट करता हूँ कमांड की को प्रेस करके और इसको ड्रैग करके ऊपर ले जाता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं ये है आपका रिवर्ब ट्रैक और ये है आपका डिले ट्रैक। और इनकेस अगर आप लोग और रिटर्न ट्रैक्स को क्रिएट करना चाहते हैं, जैसे कि रिवर्ब डिले है और ज्यादा रिवर्ब्स डालना चाहते हैं या कोई और इफेक्ट्स को ऐड करना चाहते हैं, तो सिंपली आप लोग राइट क्लिक करके यहाँ पे इंसर्ट रिटर्न ट्रैक पे क्लिक कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, ऐसे ही एक और रिटर्न ट्रैक क्रिएट हो जाएगा। से फॉर एग्जाम्पल राइट, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अब जो ऊपर के हमारे ट्रैक्स हैं उन सारे ट्रैक्स में नीचे तीन सेंड्स के ऑप्शन अवेलेबल है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज है, ये जो हमारे रिटर्न ट्रैक्स है रिवर्ब और डिले, इसमें आप लोगों को पोस्ट दिख रहा होगा। तो बेसिकली इसको क्लिक करते ही ये प्री सेंड हो जाता है और वापस क्लिक करते ही ये पोस्ट बन जाता है। तो जितने लोगों को कंफ्यूजन है Pre-Fader Post-Fader समझने में, तो आप लोग मेरा एक वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। उसके अंदर मैंने बहुत डिटेल में इस टॉपिक को कवर किया है बिकॉज यूट्यूब पे ऑनेस्टली मुझे कोई भी वीडियो नहीं मिला जिसने इस टॉपिक को अच्छे से समझाया हो। तो आई वुड रियली सजेस्ट कि जितने लोग इसको जानना चाहते हैं वो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद एक बहुत ही एक्साइटिंग मेरे को जो फीचर लगा एबलटन का वो है इसका क्लिप ओवरव्यू। जैसे कि आप लोग ये छोटा सा बार देख सकते हैं, अगर मैं इसको एक्सटेंड कर दूं तो एक्चुअल में आप लोग देख सकते हैं ये जूम इन जूम आउट के भी काम आता है, प्लस इधर उधर प्रोजेक्ट में भी मूव करने के काम आता है। सिर्फ फॉर एग्जाम्पल अगर मैं राइट और लेफ्ट ड्रैग करूं इसको क्लिक करके तो हम प्रोजेक्ट में आगे और पीछे जा सकते हैं, लेकिन अगर मैं इसको क्लिक करके अप डाउन करूं अपने माउस को तो देखिए क्या होता है। तो एक तरह से आप horizontal zoom in zoom out कर सकते हैं इससे। तो ये काफी बार तब हेल्पफुल रहता है जब आपके पास एलिमेंट्स बहुत सारे हैं, वरना अगर आप एक ट्रैक पैड यूज कर रहे हैं, लैपटॉप यूज कर रहे हैं, तो आप सिंपली अपने माउस से भी ये चीजें कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप लोगों को सिंपली अपनी क्लिप्स को मूव करना है, इसको हम लोग वापस ऊपर कर देंगे, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ये तो सब लोग जानते ही हैं, क्लिप्स को सिलेक्ट करके आप लोग सीधा सीधा मूव भी कर सकते हैं। लेकिन I am pretty sure आपको दिख रहा होगा कि ये जो क्लिप्स हैं ये स्नैप हो रही है अपनी ग्रिड में। तो इनकेस अगर आप ये चीज अवॉइड करना चाहते हैं, इनकेस अगर आप लोग चाहते हैं कि आप फ्रीली मूव कर पाए अपनी क्लिप को, तो सिंपली आप लोगों को कमांड की दबाना है अगर आप लोग मैकबुक यूज कर रहे हैं, और कंट्रोल दबाना है अगर आप विंडोज यूजर हैं, एंड सिंपली उसके बाद ड्रैग करना है।
तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अब मैं फ्रीली अपनी क्लिप को ड्रैग कर सकता हूँ और कहीं पे भी उसको रख सकता हूँ। तो मैं इसको अंडू कर दूंगा बिकॉज मैं इतनी अच्छे ग्रूव को, इतनी अच्छी रिदम को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता अभी। इन द सेम वे अगर आप लोग किसी भी पैटर्न को डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो सिंपली उस रीजन को सिलेक्ट करें, अपने कीबोर्ड पे ऑप्शन की दबाएं मैक में या फिर ऑल्ट की दबाएं विंडोज में एंड क्लिक करके उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। बस मेक श्योर करें कि सबसे पहले क्लिक को छोड़ना है ड्रॉप करने के बाद, उसके बाद अपने ऑप्शन की को छोड़ना है, क्योंकि काफी बार क्या होता है मेरे से स्टूडेंट्स आके बोलते हैं कि हम देखो ऑप्शन की दबा के भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं और वो चीज कॉपी पेस्ट नहीं हो रही, रादर वो अपनी पोजीशन से हिल रहा है। तो उनके केस में क्या होता है, वो लोग ऑप्शन की को पहले छोड़ देते हैं और क्लिक को बाद में छोड़ देते हैं। तो इस चीज का ध्यान रखना। और यही जो सेम चीज है ये अप्लाई होती है जब भी आप लेंथ चेंज करते हैं किसी क्लिप का। से फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपनी किक का लेंथ चेंज करूं तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा ये भी स्नैप करते हुए लेंथ चेंज कर रहा है। तो इनकेस अगर मैं फ्रीली लेंथ चेंज करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली अपने कमांड की को प्रेस करके इसको फ्रीली मूव कर सकता हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। सो इसको अगेन मैं इसकी जो ओरिजिनल पोजीशन थी उसके अंदर छोड़ देता हूँ। एक और बहुत ही कूल फीचर है जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, वो सिंपली ये है। से फॉर एग्जाम्पल इसको हमने वापस एक्सटेंड कर दिया। अब बेसिकली आप लोग क्या करेंगे, अपने कीबोर्ड पे कमांड, ऑप्शन और शिफ्ट की को प्रेस करेंगे और उसके बाद अपने माउस को लेफ्ट राइट हिलाएंगे तो उससे ये देखिए आप लोग एक्चुअली बिना अपनी टाइमिंग को डिस्टर्ब करे आपका जो ग्रूव है उसको आगे पीछे कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है जब आप अपनी बीट को टाइमिंग पे लाना चाहते हैं। तो इससे क्या है, आप लोग बहुत प्रिसाइज वे में उसको एडिट कर सकते हैं। तो इनकेस अगर आप लोग विंडो यूजर्स हैं तो आप लोग सिंपली क्या कीज प्रेस कर सकते हैं, आप प्रेस कर सकते हैं ऑल्ट, कंट्रोल एंड शिफ्ट की, क्योंकि बेसिकली मैक और विंडोज में यही सिमिलैरिटी है। मैक में जो कमांड से होता है वो वहां पे कंट्रोल से होता है, मैक में जो ऑप्शन की से होता है वो विंडोज में ऑल्ट की से होता है। और अगर हम अगली चीज पे चलें तो दैट इज सिंपली लोकेटर्स लगाना अपने प्रोजेक्ट में, ताकि आप लेबल कर पाए अलग अलग सेक्शन को, डिफरेंशिएट कर पाए। सिर्फ फॉर एग्जांपल मान लेते हैं यहाँ से मेरा कोरस शुरू है और मेरे को मार्क करना है कि यहाँ से मेरा कोरस स्टार्ट हो रहा है, तो मैं सिंपली ऊपर जाके यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा एंड मैं सिलेक्ट करूंगा ऐड लोकेटर और यहाँ पे मैं सिंपली अपना वर्ड डाल सकता हूँ विच इज कोरस. इसका वैसे एक और शॉर्टकट भी है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं DEL लिखा है विच इज सिंपली डिलीट. तो बेसिकली इससे आपका मार्कर डिलीट हो जाएगा। एंड से फॉर एग्जांपल अगर आपको मार्कर इधर डालना है तो आप लोग सिंपली सेट पे क्लिक करेंगे और सेट पे क्लिक करते यहाँ पे आपका एक मार्कर बना बनाया आ गया एंड जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा ये इसी मार्कर से मेरी ऑडियो को प्ले करेगा।
नज़रां तेरे तो ना हटावां मैं।
सो मेक श्योर इसको प्ले करने के लिए आप डबल क्लिक कर रहे हैं बिकॉज सिंगल क्लिक में ये कुछ भी नहीं करेगा, इसको एक्चुअली डबल क्लिक चाहिए ऑपरेट करने के लिए।
नज़रां तेरे तो ना हटावां मैं।
All right, and one amazing thing जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई इस DAW में वो सिंपली ये है, काफ़ी बार हमारे यहाँ क्या होता है, क्लाइंट्स बोलते हैं कि थोड़ा सा ये जो बार चल रहा है इसको एक बार और रिपीट कर दो, एक बार और एक्सटेंड कर दो एंड जो कोरस है उसको थोड़ा सा लेट शुरू करते हैं। तो बेसिकली उसके लिए मैं क्या करता हूँ पर्सनली अपने DAW में लॉजिक में मैं सारे ट्रैक्स को सिलेक्ट करता हूँ, बीच से स्लाइस करता हूँ, सारे पार्ट को मूव करता हूँ आगे और पुराना जो पार्ट है उसको एक्सटेंड कर देता हूँ। लेकिन इस केस में क्या है, मान लो हमारा जो क्लाइंट है वो कह रहा है कि हमें ये वाला सेक्शन एक्सटेंड करना है, ये वाला सेक्शन कॉपी पेस्ट करना है, तो सिंपली मैंने इस एरिया को सिलेक्ट किया अपने माउस क्लिक से, मैं जाऊंगा एडिट पे एंड यहाँ पे आई सिलेक्ट डुप्लीकेट टाइम। तो इससे देखिए यहाँ पे क्या होता है।
ना तैनू ਚਾਹਵਾਂ ਇੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹਵਾਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ।
तो बेसिकली ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है स्पेशली हिप हॉप म्यूजिक में या फिर इवन अपने नॉर्मल म्यूजिक में, जहाँ पे भी आपको दिख रहा है आपने लूप्स का यूज़ किया है, जहाँ पे भी आपकी जो अरेंजमेंट है वो रिपीट हो रही है। इसके अलावा इनकेस अगर आपको कोई पार्ट डिलीट भी करना है, से फॉर एग्जाम्पल हमें ये पार्ट डिलीट करना है जो अभी हमने क्रिएट किया, तो अगेन मैं उतने एरिया को सिलेक्ट करूंगा, मैं जाऊंगा एडिट पे and I will simply click on delete time. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अब वो रिमूव हो चुका है।
ਚਾਹਵਾਂ ਇੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹਵਾਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾ ਹਟਾਵਾਂ ਮੈਂ।
राइट, तो I am pretty sure आप लोगों ने बहुत सारी नई चीजें सीखी होंगी एबलटन से रिलेटेड, स्पेशली जो शॉर्टकट्स हैं जो हमने बीच-बीच में यूज किए हैं उनको प्लीज नोट कर लेना अपनी नोटबुक में, उनको कहीं पे लिख के रख लेना बिकॉज वो आपके बहुत काम आने वाले हैं आगे। इसके अलावा जो अगला पार्ट है, जो अगला लेक्चर होगा, उसके अंदर ये जो ऊपर आप कंट्रोल्स देख रहे हैं, ये टेम्पो कंट्रोल्स, ये ट्रांसपोर्ट कंट्रोल्स, ये लूपिंग के कुछ कंट्रोल्स, तो इन सारी चीजों को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए, मिलते हैं अगले लेक्चर में।